पहाड़ों के बीच आए हैं आप लोगों के लिए जड़ी बूटियों का समाधान लेके। जड़ी बूटियों में, पहाड़ों में जड़ी बूटियों का अपार भंडार होता है और इसमें 400 से 500 प्रकार की जड़ी बूटियां हैं जो आपकी तमाम समस्याओं का समाधान के लिए ये पहाड़ों की रानी जो है आप लोगों का स्वागत करता है। और कहीं भी मिल जाए ये पौधा तो आप अपने आंगन में ले लें। नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम पठारी भाग में आपको जो है छोटा नागपुर के पठारी भाग में एक पौधा बहुतायत में पाया जाता है जिसे आयुर्वेदिक औषधि में प्रयोग किया जाता है। ये देखिए, ये जो पौधा है, ये पौधे का जो प्लांट दिख रहा है आपको, अक्सर बावरी के बगल में जो बावरी जो होता है, कुएं की बावरी या झरना का जो साइड होता है, ये देखिए ये पूरा झरना का साइड है, उसके बगल में ये पौधा प्राकृतिक रूप से उगता है। इसका तो ऐसे औषधि बहुत ही ज़्यादा औषधि महत्व है, लेकिन ये जो पौधा दिख रहा है इसका प्रयोग मेनली हेयर डाई में बहुत ही सारा इसका प्रयोग किया जाता है। प्राकृतिक रूप से ये जो इसका फूल देख रहे हैं पुष्प का, ये इसको इकट्ठा करके और इसको रात में आप ये फूल को आप अच्छे से तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद पानी के साथ एक गिलास पानी लेना है, पानी एक गिलास पानी में ये पूरा फूल जो है, ये देखिए ये पूरा फूल आपको निकाल के और उस गिलास में रख देना है, गिलास को ढक के रख देना है और उसको पूरी रात ऐसे छोड़ देना है। फिर सुबह उठ के उसको मसल के और छान के पानी का आपको सर पे, सर को उससे धोना है। ये देखिए इसको सर से, सर पे पूरा इसका जो है मसला हुआ धोना है। और धोने के बाद आप ध्यान रखेंगे उसमें शैम्पू का यूज़ आपको नहीं करना है। दूसरा, अगर इसका और ज़्यादा आप ये करना चाहते हैं तो इसको मसल के, हाथों से मसल के उसके रस को जो है थोड़ा मसलने के बाद पूरा रस को आप एक बाल्टी में इस तरह से जमा करेंगे या स्पून पे जमा करके और उसके वो जो रस है उसका प्रयोग आप कर सकते हैं, या इसको पूरा इस तरह से क्रश करने के बाद पानी में डाल देंगे फूलने के लिए, तो ये भी आप पानी को यूज़ करना है। सप्ताह में दो तीन दिन इसका यूज़ करेंगे, दो से तीन दिन, तो आपके सफ़ेद बाल काले हो जाएंगे। दोस्तों, सुबह सात बजे रोज़ हम नए वीडियो देते हैं। हम आशा करते हैं हमारे चैनल को ज़रूर।